Hi everyone, welcome to Nirog Today. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक बहुत ही उपयोगी औषधि प्लांट के बारे में। जैसा कि आप देख रहे हैं, यह औषधि पौधा जिसे छोटा धतूरा, साइबेरियन काक, काकलबर, लटपटा हुआ घाघरा, कनाडा कोकलबुर, कोमरेजी आदि कई नामों से इसे जाना जाता है। यह पौधा आपको हर जगह दिखाई दे जाएगा। ज़्यादातर यह बरसात में पैदा होता है और एक वर्षीय प्लांट है जो कि गर्मी में, जैसा कि आप देख रहे हैं, इसका प्लांट सूख गया है। इसके जो फल हैं वह भी पूरी तरह से सूख गए हैं और पत्तियां भी कुछ सूखने वाली हैं, क्योंकि यह बहुत ही उपयोगी औषधि पौधा है। इसका बॉटनिकल नेम xanthium सेब्रिकम है। यह कई सारी बीमारियों में इसका प्रयोग किया जाता है, जैसे पुरुषों की शारीरिक क्षमता जो कि कमजोर कम हो गई उसमें भी इसका इस्तेमाल, जोड़ों का दर्द हो या गंजेपन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, जख्म में अगर कहीं घाव हो गया है या कान दर्द, डायबिटीज, स्किन रोग आदि सभी रोगों में इसका बहुत ही उपयोग है, औषधि गुण है। जो आप देख रहे हैं प्लांट, इसमें पूरे प्लांट में कुछ छोटे-छोटे रोएदार इसके पूरे शरीर में आपको दिखाई दे जाएंगे। यह औषधि पौधा आप देख रहे हैं, यह बहुत ही उपयोगी है और बहुत ही कमाल का प्लांट है। अगर इसका सही ढंग से इस्तेमाल किया जाए तो हर बीमारी पर इससे काबू पाया जाता है। तो चलिए आज इसके जो औषधि गुण हैं उसके बारे में हम आपको बताते हैं। अगर शरीर में कहीं भी जख्म है या घाव है, इसके लिए इसके जो पत्ते हैं इसको हम क्या करेंगे, उसको तोड़कर पीसकर उसमें क्या करेंगे, थोड़ा हल्दी मिला लेंगे और हल्दी मिलाकर अगर उस जख्म पर या घाव पर लगाते हैं तो उस क्या हो जाएगा कि जल्दी से जल्दी वह पूरी तरह से उसको ठीक करने में बहुत ही उपयोगी प्लांट है। कान दर्द में भी इसका बहुत ही औषधि अचूक उपाय है। इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो छोटे धतूरे में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीसेप्टिक गुण होने के कारण इसके पत्ते का अगर रस निकालकर उसमें तेल में क्या करेंगे, पकाकर तेल को पूरी तरह से पकाएंगे। जब कुछ उसका रंग बदल जाए, काला होने लगे, उसके बाद उसको उतार कर छान कर और उसमें रोज़ कान में दो से चार बूंद अगर डालते हैं तो कान में कितनी भी ज़्यादा समस्याएं हों, कैसी भी समस्या हो, उसमें से बहुत ही इसका चमत्कारी यह लाभ आपको मिलेगा अगर इसका प्रयोग करते हैं आप तो। बालों के लिए हम क्या करेंगे, आजकल छोटी ही उम्र में ही बाल सफ़ेद, गंजापन आदि समस्याएं हैं, लेकिन इसके इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। आज हम इसके कुछ ऐसे औषधि प्रयोग बता रहे हैं जिसके अगर इस्तेमाल से आपको इन समस्या से आपको फ़ायदा होगा। इसके लिए हम क्या करें, इसके जो पत्ते हैं, इसके पत्ते को हम पीस कर उसका रस निकाल कर अगर लगाते हैं बालों पर, तो इससे जो आपके बाल क्या हो गए हैं, सफ़ेद हो गए हैं, झड़ रहे हैं, गंजेपन है, जितनी भी सारी समस्याएं इसका अगर सेवन करते हैं तो एक ही हफ्ते में आपको ऐसा फ़ायदा मिलेगा जो आप उसके बारे में सोच नहीं सकते। तो इसका यह बहुत ही उपयोगी औषधि गुण है। सिर में अगर दर्द हो रहा है, जितने भी आपके समस्याएं हैं, सिर में दर्द है, परेशान है, उसके लिए इसके जो पत्ते हैं अगर उसको पीस कर अगर माथे पर उसका लेप करते हैं तो सिर दर्द में आपको बहुत ही चमत्कारी प्रयोग होगा और कुछ ही देर में उसमें से दर्द से आपको मुक्ति मिलेगी। यौन जनित जितनी भी बीमारियां हैं अगर इसका नियमित सेवन किया जाए तो उन सारी समस्याओं से आपको फ़ायदा होगा। इसके लिए जितनी भी जैसे सारी कमजोरी, नपुंसकता, शुक्राणु कम होना, धात रोग, जितनी भी समस्याएं, इन सब के लिए इसके पत्ते को हम क्या करेंगे, तोड़कर उसको क्या करेंगे, साफ कर करके उसको क्या करेंगे, हम छाया में सुखा कर उसका क्या करेंगे, पाउडर बना लेंगे। इसे पाउडर बनाकर हम रख लेंगे। और इसे शाम को खाना खाने के बाद एक गिलास दूध लेंगे, आधे घंटे बाद खाना खाने के बाद, और एक चम्मच खाना खाने के बाद इसे पाउडर को खा के और ऊपर से एक गिलास दूध पी जाएंगे। और चाहें तो इसमें इसकी बराबर मात्रा में मिश्री भी मिला कर इसका सेवन दोनों का कर सकते हैं। इसका अगर सेवन आप करते हैं तो देखते हैं आपको एक दो हफ्तों में इसका ऐसा चमत्कारी इसका रिजल्ट आपको मिलेगा जो आप सोच नहीं सकते। आपके अंदर इतनी ज़्यादा एनर्जी आ जाएगी कि आप इसका इस्तेमाल करके देखते हैं तो आपको बहुत ही इसका चमत्कारी औषधि प्रयोग है यह। इसका नियमित सेवन करते हैं तो आपको इन सारी समस्याओं से आपको मुक्ति मिल जाएगी। स्किन रोग जितनी भी समस्याएं हैं, जैसे कि झाइयाँ हैं, कील मुहासे हैं, इन सब के लिए इसके जो आप पत्ते देख रहे हैं उसको अगर पीस कर त्वचा पर अगर लगाया जाए तो त्वचा संबंधित जितनी भी सारी बीमारियां हैं उन सब में यह बहुत ही आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। और डायबिटीज़ के रोगी भी इसकी अगर रस का सेवन करते हैं नियमित, उसमें से भी इसका रस निकाल कर अगर पीते हैं तो उसमें भी आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके जो कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं, क्योंकि ये एक जहरीला प्लांट है, अगर इसका कुछ आपको अगर समस्या हो रही है तो इसका सेवन नहीं करेंगे। जैसे कि इसके सेवन से क्या होता है कि उल्टी होती है या डायरिया या पेट में दर्द होने पर अगर होता है आपको समस्याएं तो आप इसका प्रयोग नहीं करेंगे। और डायबिटीज़ के मरीज़ थोड़ा इसका इस्तेमाल बड़ी सावधानी से करेंगे। और जो कि प्रेग्नेंट महिलाएं हैं और जो कि जो कि अभी भी शिशु को जन्म दिया है, इसके बच्चे हैं जो दूध पिला रहे हैं, उनको भी इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके इस्तेमाल से उनको काफ़ी नुकसान भी हो सकता है। और इसके जितने भी हैं आप इसका प्रयोग बाह्य त्वचा में करेंगे और इसके साथ ही जितनी भी समस्याएं हैं, अगर इसका नियमित सेवन किया जाए इन सबसे मुक्ति मिलेगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और उपयोगी औषधि प्लांट के रूप में। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं एक और ही उपयोगी औषधि प्लांट के रूप में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।